जय हिंद दोस्तों, rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस video में मैं आपको एक जबरदस्त इंफॉर्मेशन देने वाला हूं। दोस्तों अगर हम पीसीडीए से पूछते हैं, सीडीए से पूछते हैं, भारत सरकार से पूछते हैं कि जो आपने OROP 2 pension table बनाई उसका रॉ डेटा दिखा दीजिए, किस तरीके से आपने 2018 में आए पेंशनर्स की पेंशन में से मिनिमम और मैक्सिमम लिया है। तो दोस्तों ना ही सीडीए कोई जवाब देता है, ना ही पीसीडीए कोई जवाब देता है, ना ही भारत सरकार कुछ बोलती है। तो दोस्तों मैंने अपने बेस पर एक पेंशन की कैलकुलेशन करी है और मैंने इसमें एक रैंक की पेंशन निकाली है, वो है हवलदार रैंक की, कि किस तरीके से 2018 में आए पेंशनर्स की पेंशन में से मिनिमम और मैक्सिमम लिया गया एक हवलदार रैंक का, और उनकी पेंशन सेट हो गई OROP 2 में 21,782। दोस्तों इससे पहले मतलब काफी टाइम हो गया, एक पेंशनर्स ने मुझे एक Ppo शेयर किया था। दोस्तों वो Ppo पूरा शेयर नहीं करा, सिर्फ आधा ही Ppo दिया था, जिसमें उनकी बेसिक पे लिखी हुई थी, क्लास पे लिखी हुई थी, Msp लिखी हुई थी। तो उसके आधार पर और कुछ Ppo के आधार पर मैंने मिनिमम और मैक्सिमम निकाला है और मैं आपको बताऊंगा कि एक हवलदार की 21,782 पेंशन कैसे सेट हुई। दोस्तों पहले तो मैं आपको Ppo दिखा देता हूं। दोस्तों ये Ppo था, ये कटिंग भेजी थी सिर्फ, जिसमें इनकी बेसिक पे दिखा रखी है चालीस चार सौ, ये 2018 में आए थे, चालीस चार सौ दिखा रखी है, मिलिट्री सर्विस पे दिखा रही है 5200, और दोस्तों क्लासिफिकेशन अलाउंस जो इन्होंने लिख रखा वो लिख रखा 714। अब ये 714 कैसे दे दिया पीसीडीए ने, क्योंकि क्लासिफिकेशन अलाउंस तो या तो 200 है या फिर 450 है या फिर 675 है, लेकिन ये 714 कैसे दिया पीसीडीए ने, मैं इस बात से हैरान हूं। ये है भले ही क्लास 1 का ही, लेकिन 714 रुपए ये कैसे आया? बाकी बेसिक पे Msp वगैरह ठीक है, कोई बात नहीं दोस्तों, दे दिया जो दे दिया, लेकिन इस पे हम देखेंगे कि किस तरीके से हवलदार की एक पेंशन निकलती है 21,782 मिनिमम और मैक्सिमम लेके। दोस्तों इसमें दो अमाउंट लिए हैं, एक मिनिमम और एक मैक्सिमम। पहले मैं आपको बेसिक पे दिखा देता हूं कि कौन सी बेसिक पे ली है 7cpc के अकॉर्डिंग, 2018 के अकॉर्डिंग। हवलदार की यहां पे ली है एक तो चौंतीस नौ सौ, ये है मिनिमम, और मैक्सिमम लिया है चालीस चार सौ, क्योंकि दोस्तों मैं ऐसे बहुत से Ppo देखता हूं जिन हवलदारों की पेंशन इस पे सेट करी है, चालीस चार सौ पे सेट करी है, सैंतीस हजार पे सेट करी है, चौंतीस नौ सौ पे सेट करी है, तो इसी के अकॉर्डिंग इन्होंने एवरेज ले रखा है। अब देखिए दोस्तों, हवलदार पेंशन एज पर OROP 2 कितनी, इक्कीस सात सौ बयासी, क्वालिफाइंग सर्विस 19 साल, ईयर 2018।
बेसिक पे है सबसे पहले चौंतीस नौ सौ, इसमें हम ऐड करेंगे पांच हजार दो सौ की Msp, और यहां पे क्लास पे दे रखा है, क्लासिफिकेशन अलाउंस दे रखा है सात सौ चौदह, तो यही हमने यहां पे मेंशन कर दिया। टोटल हो गया चालीस आठ सौ चौदह। इसका अगर हम आधा करेंगे तो आता है बीस चार सौ सात, यानी ये है एक मिनिमम pension, बेसिक पे के आधार पे मिनिमम pension लिए तो मिनिमम pension हो गई बीस चार सौ सात, ये निकल के आ गई जो मैं यहां पे हाईलाइट कर रहा हूं, बीस चार सौ सात। फिर दोस्तों दूसरी हमें चाहिए मैक्सिमम pension, तो मैक्सिमम pension के लिए दूसरा Ppo लिया जिसमें बेसिक पे फिट करी चालीस चार सौ, जैसा कि इनका एक Ppo भी मौजूद है चालीस चार सौ का, चालीस चार सौ, फिर उसमें Msp पांच हजार दो सौ और क्लासिफिकेशन अलाउंस सात सौ चौदह रुपए, टोटल हो गया forty six thousand three hundred fourteen. इसका फिर आधा कर देंगे तो मैक्सिमम pension निकल के आ गई twenty three thousand one fifty seven, यानी दो टाइप की pension निकली, एक मिनिमम दूसरा मैक्सिमम, जैसा कि फॉर्मूला भी है OROP का। अब, अब निकालना है एवरेज दो pension में से, मिनिमम और मैक्सिमम का, फिर उसका आधा कर देना है। तो OROP two average calculation के आधार पर देखें तो मिनिमम आ गई थी pension बीस चार सौ सात प्लस उसमें मैक्सिमम pension कितनी twenty three thousand one fifty seven. अब दोस्तों इसका हमने कर दिया आधा, तो हमारी OROP two की pension आ गई इक्कीस सात सौ बयासी। तो इस तरीके से मिनिमम और मैक्सिमम ले रखा है एक हवलदार की pension में से। जरूर नहीं है कि सिर्फ इक्कीस सात सौ बयासी है, जो अलग-अलग क्वालिफाइंग सर्विस पे जो अलग pension आई है उसमें अलग-अलग बेसिक पे ले रखी है। जैसे इक्कीस सात सौ बयासी निकालने के लिए चालीस चार सौ या फिर चौंतीस नौ सौ ले रखा है यहाँ पे। दूसरी अलग अमाउंट निकालने के लिए किसी की सैंतीस हजार या फिर मैक्सिमम pension और ज्यादा ले रखी होगी। तो इस तरीके से ये कैलकुलेशन करी है मैक्सिमम और मिनिमम की। तो दोस्तों मैं आपको एक और चीज समझाऊंगा कि जब भी आप अपने Ppo शेयर करते हैं तो पूरा Ppo शेयर करें ताकि इंफॉर्मेशन देने में और आसानी हो और समझने में आसानी हो। ऐसे अधूरे Ppo वगैरह मत दीजिए ताकि दिक्कत होती है कैलकुलेशन निकालने में। तो दोस्तों I hope ये समझ गए होंगे किस तरीके से OROP two में एक हवलदार की pension निकली इक्कीस सात सौ बयासी। क्योंकि ये pension कम है इस वजह से जो मिनिमम और मैक्सिमम निकल के आया वो भी कमी है, बीस हजार के आसपास है और तेईस हजार के आसपास है। तो इस वजह से हमारी ये pension निकल के आई OROP two. तो दोस्तों I hope सारी चीजें आप समझ गए होंगे। Video आपको अच्छा लगता है Video को लाइक करें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much.